Welcome to our channel chemistry wizard. आज की इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं Bsc chemistry honours sorry Bsc part 2 LNMU का मैथ हिंदी का सब्सिडरी में कुछ इंपॉर्टेंट व्याकरण के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को, तो वीडियो में हमारे साथ जरूर बने रहें लास्ट तक। तो देखिए, पहला है पर्यायवाचक शब्द। हम लोग तीन कैटेगरी में बांटते हैं, पहला पर्यायवाचक शब्द, उसके बाद कुछ vvi इंपॉर्टेंट, कुछ vvi इंपॉर्टेंट, उसके बाद है भिन्न भिन्न अर्थ वाले शब्द, श्रुति संभिन्नार्थक शब्द, उसके बाद व्याकरण का रिलेटेड डिफिनीशन या कितने भेद होते हुए। तो पहले हम लोग जानेंगे पर्यायवाचक शब्द इंपॉर्टेंट वाला। तो देखिए, पहला है सोना। सोना का होता है कनक। सोना का पर्यायवाचक होगा कनक। पर्यायवाचक कहते किसको है? तो वैसा शब्द जो एक समान हो, राइट, तो उसको बोलते हैं पर्यायवाचक शब्द। तो सोना का होगा कनक। उसके बाद है सरस्वती। सरस्वती का होगा शारदा। उसके बाद है पृथ्वी। पृथ्वी का हो जाएगा क्या? पृथ्वी का भूमि हो जाएगा। सूर्य का होगा भास्कर। गणेश का होगा गिरिजानंदन। उसी प्रकार लंबोदर भी हो सकता है, ऑप्शन पर वेरी करता है कि क्या है, उसके बाद आपको ऑप्शन टिक करना है। चंद्रमा का होगा निशाचर, शशि, राकेश, इंदु। उसके बाद मोती का होगा सीप। उसके बाद दुग्ध का होगा क्षीर, पय, है ना। पानी का होगा नीर। अरण्य का होगा विपिन। अरण्य मतलब होता है जंगल, जंगल को हम लोग विपिन भी बोलते हैं। तो ये पर्यायवाचक शब्द हम लोग दस देख लिए। आप देखेंगे श्रुति संभिन्नार्थक शब्द। अब श्रुति संभिन्नार्थक शब्द देखने में तो एक, बोलने में, सुनने में एक जैसे होते हैं, लेकिन अर्थ उसके भिन्न भिन्न होते हैं। तो वही है दूसरा में हम लोग लिखे हैं एक जैसे शब्द परंतु भिन्न भिन्न अर्थ, है ना। तो देखिए, नौ हर्षिकार और रा, नीरा। नौ हर्षिकार और रा, नीरा। नीरा मीन्स होता है निपट, यानी निपटना किसी से, ठीक है। और नौ दीर्घिकार रहे तो उसका होता है तार का रस। तार का रस नहीं होता, तारी उसको बोलते हैं, तारी। तो वही नीरा मतलब तारी होता है। नौ दीर्घिकार वाला नीरा में का अर्थ जो होता है वो होता है तारी, ताज़ा रस, तार का ताज़ा रस, राइट। उसके बाद है नीरज। नीरज का होता है कमल। नीरज मतलब होता है कमल। उसके बाद अंश, अ अंश, अनुस्वार, अनुस्वार, अदंती स, दंती उसका अर्थ होता है कंधा। अंश मीन्स कंधा, है ना। दंत स रहेगा तो कंधा, और तालाब स रहेगा तो हो जाएगा हिस्सा। नहीं कहता अंश, मेरा अंश दे दो, उसका अंश है यह, है ना, तो वह अंश हो गया। उपेक्षा, उपेक्षा मीन्स होता है अनादर करना, राइट। यानी कि आप लाइक आप किसी के यहाँ गए और आपको कुछ बैठने के लिए नहीं दिया, है ना, और आपसे कुछ नहीं बोला और आपसे रूड बिहेवियर में बात किया, तो वो हो गया उपेक्षा किया आपसे, है ना, अनादर किया, तो वही अनादर है। उपेक्षा का अर्थ अनादर। अपेक्षा का अर्थ होता है इच्छा, यानी कि आप किसी के लिए अच्छा करते हैं तो आपके लिए भी वो अच्छा करेगा, तो वह उपेक्षा हो गया, अपेक्षा, सॉरी अपेक्षा हो गया, अपेक्षा में इच्छा हो गया। उसी प्रकार है अभिराम। अभिराम, अभिराम मतलब होता है सुंदर। क्या होता है? अभिराम मतलब सुंदर। अभिराम मतलब सुंदर होता है।
और अविराम, अविराम मीन्स होता है लगातार बिना रुके, है ना, बिना विराम के, उसको बोलते हैं लगातार अविराम। दिया, द हर्षिकार लगा रहे और या रहे तो उसका अर्थ होता है देना, किसी को लाइक किसी को कुछ देना, पैसा रुपया जो भी कुछ हो। उसके बाद द दीर्घिकार मतलब हुआ दिया, दिया दीपक जो हम दीपावली में जलाते हैं दीपक, है ना, तो वो भगवान के आगे दीपक रखते हैं तो वही दिया। द दीर्घिकार मतलब दिया, द हर्षिकार मीन्स हो गया देना, किसी को कुछ देना। अंत, अंत मीन्स होता है शेष, राइट, अंत मतलब होता है शेष। उसी प्रकार अम्ब है, अम्ब मीन्स होता है पिता, अम्ब, अम्ब, अम्ब मीन्स होता है पिता। उसके बाद अम्भ, अम्भ भ लगा रहेगा तो अम्भ मीन्स होता है कन। अनु, अ, अ छोटी न हर्षुकार तो अनु का अर्थ होता है पीछे, और, और अनु अ बड़ी न हर्षुकार तो हो जाएगा अनु मीन्स होता है कन। तो ये श्रुति संविधानार्थक शब्द समझ में आया होगा। और एक और है अंटी, अंटी मीन्स होता है सूत का लच्छा, सूत का लच्छा, राइट। जैसे, जैसे होता था पहले लोग खट, खटिया बीनते थे तो सूत का लच्छा होता था, या जैसे आप पतंग उड़ाते हैं तो धागा लपेटे रहते हैं ना, तो वो हो गया सूत का लच्छा, तो उसको बोलते हैं अंटी। क्या बोलते हैं? अंटी। और अंठी किसको बोलते हैं? ठ, तो हो जाए गुठली, गुठली जैसे आम का गुठली होता है ना, आठी, उसी को बोलते हैं अंठी, राइट। तो ये श्रुति संविधानार्थक सब समझ में आया होगा। अब हम लोग जानेंगे कि व्याकरण से रिलेटेड कुछ डिफिनेशन। देखिए तो सर्वनाम के कितने भेद होते हैं? सर्वनाम के छह भेद होते हैं, राइट। वाक्य के कितने भेद होते हैं? वाक्य के तीन भेद होते हैं। क्रिया के कितने भेद होते हैं? दो के भेद होते हैं, सकर्मक अकर्मक, है ना। वचन के कितने भेद होते हैं? वचन के दो भेद होते हैं, एक वचन बहुवचन, है ना, एक वचन, एक वचन, एक वचन और बहुवचन, है ना, एक वचन और बहुवचन। एक वचन से एक व्यक्ति वस्तु स्थान का बोध होता है और बहुवचन से एक से अधिक का बोध होता है, राइट। उसके बाद है कारक के कितने भेद होते हैं? तो कारक के आठ भेद होते हैं, कर्ता ने कर्म को, करण से, संप्रदान को के लिए, अपादान में, संबंध में, संबंध काके की, है ना, तो ये सब होता है। विशेषण के कितने भेद होते हैं? चार भेद होते हैं। विशेषण के कितने भेद होते हैं? चार भेद होते हैं। विशेषण के कितने भेद होते हैं? चार। काल के कितने भेद होते हैं? तो काल के तीन भेद होते हैं, राइट। तो हम लोग व्याकरण से रिलेटेड डेफिनेशन के कितने भेद होते हैं वो समझ गए। अब चौथा पॉइंट, तो चौथा पॉइंट है कि कुछ vvi और व्याकरण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, जैसे राम कलम से लिखता है में कौन सी विभक्ति है? तो जब भी से किसी के द्वारा हो तो उसमें कौन सी व्यक्ति लिखती है? से करण कारक लगता है, राइट, तो वो करण कारक होगा। एक चतुर्थ शब्द कौन शब्द है? चतुर्थ शब्द है तत्सम होगा। चतुर्थ शब्द कैसा शब्द है? तत्सम होगा। खिड़की शब्द है देशज। गले मढ़ना अर्थ होगा आरोप मढ़ना, आरोप लगना। तो बहुत सारे लोगों का कन्फ्यूजन होता है कि तत्सम और तद्भव में क्या अंतर होता है, तो उसके लिए मैं एक छोटा सा प्रयास किया हूँ। हमें उम्मीद है कि आप लोगों को समझ में आएगा। तो वीडियो को आगे एक मिनट जरूर देखें।
देखिए, जैसे तत्सम दो शब्दों से मिलकर बना हुआ है, तत् जोड़ सम, जिसका अर्थ होता है उसके समान। किसके समान? संस्कृत के समान, राइट। तो जो शब्द संस्कृत से एज इट इज उठकर आए हैं तो उसको बोलते हैं तत्सम, राइट। तो जैसे अग्नि हो गया, सूर्य हो गया, पुत्र हो गया। तो मैं आपको एक शॉर्ट ट्रिक बता देता हूँ जिससे आप तत्सम और तद्भव को समझ सकते हैं आसानी से। तो जब भी जिसमें आधा वाक्य लगा रहे है ना, जैसे लाइक सूर्य में सूर्य आधा र है, स्त्री में आधा स है, पत्नी में आधा न है, तो जिसमें भी आधा शब्द लगा रहा है, मोस्टली क्वेश्चन में ऐसा देखा जाता है, तो वो होगा तत्सम शब्द, जिसका आप डेफिनेशन को भी पढ़ सकते हैं। जब आधा वाला शब्द आए तो वह तत्सम होगा, चाहे, है ना, तो ये तत्सम होगा। जैसे सूर्य हो गया, स्त्री हो गया, पत्नी हो गया, श्रीमान हो गया, है ना, तो ये हो गया। और तद्भव जो होता है, ऐसा शब्द जिसका जो संस्कृत शब्द से ही हुआ है जिसका उत्पत्ति, लेकिन परंतु आज उसका स्वरूप बदल गया है। जैसे आम्र, आम को बोलते हैं आम्र, है ना, हस्त को बोलते हैं हाथ, तो ये सब तद्भव हो गया, राइट। हम उम्मीद करते हैं ये वीडियो समझ में आया होगा। Thanks for watching chemistry wizard always with you. अगर और भी इससे रिलेटेड क्वेश्चन जैसे मैथ ऑनर्स किसी का होगा तो सब्सिडरी में फिजिक्स होगा तो फिजिक्स का भी मैं वीडियो बनाता हूँ, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आने वाली नोटिफिकेशन आप लोगों को जरूर जल्दी पहुँच पाए।